आज बनाएँगे बाम मछली का सालन, इसे ईल फिश भी कहा जाता है और मैं आपको इसे बिल्कुल आसान तरीके से बनाना बताऊँगी और ये झटपट बन जाती है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो ये मैंने बाम मछली ली है, ये छोटी ही मछली थी और साफ़ करने के बाद इसका वज़न लगभग 300 ग्राम तक है। अब सबसे पहले इसमें क्वार्टर टी स्पून हल्दी पाउडर और आधा छोटा चम्मच नमक डालकर अच्छी तरीके से मिला देंगे और साइड में ढक कर रख देंगे। अब इतनी मछली के लिए एक बड़ी प्याज लेकर इसे छील लेंगे। छीलने के बाद इसका छोटा सा टुकड़ा काट के मैंने अलग रख लिया है बघार के लिए और बाकी की प्याज को मैंने मोटा मोटा कट करके मिक्सर जार में डाल दिया है। अब इसमें 10 से 12 कलियाँ लहसुन की और एक इंच टुकड़ा अदरक का डालकर बिना पानी डाले पीस लेंगे। अब एक पैन में पाँच से छः बड़ा चम्मच सरसों का तेल गरम करेंगे और जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें फ़िश के पीसेस डाल देंगे। फ़िश को अलट पलट करते हुए सिर्फ़ दो मिनट फ्राई करेंगे, उससे ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। फ़िश को फ्राई करके बनाने से फ़िश का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और सालन में पकने के बाद ये बहुत ज़्यादा नरम नहीं होती है। तो फ़िश को मैंने दो मिनट फ्राई कर लिया है, अब इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब बचे हुए तेल में क्वार्टर टी स्पून हींग और आधा छोटा चम्मच मेथी दाना डालेंगे और मेथी दाना के लाल होने तक फ्राई करेंगे। फ़िश के सालन में मेथी दाने का जो बघार है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। अब जो थोड़ी सी प्याज हमने बचाई थी उसे कट करके डाल देंगे और प्याज के लाल होने तक फ्राई करेंगे। प्याज लाल हो जाए तो एक हरी मिर्ची कट करके डाल देंगे और ये मिर्च काफ़ी तेज़ है। मिर्च को भी हल्का सा फ्राई कर लेंगे और उसके बाद पिसी हुई प्याज, अदरक और लहसुन डालेंगे। मिक्सर जार में थोड़ा सा पानी डालकर लगा हुआ मसाला भी पूरा ले लेंगे और मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट भूनेंगे। तीन चार मिनट मसाले को भूनने के बाद कुछ ड्राई मसाले डालेंगे, जिसमें क्वार्टर टी स्पून हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच काश्मीरी मिर्च का पाउडर, इससे रंग अच्छा आएगा और ये तेज़ नहीं होती और तीखे के लिए मैंने हरी मिर्च डाला है। दो छोटा चम्मच धनिया पाउडर और टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे। अब मसाले को अच्छी तरीके से मिला देंगे। और ये मैंने पाँच से छः ड्राई कोकम लिए हैं, जिसे मैंने आधे घंटे पहले भिगा दिया था। इसे आमसुल भी कहा जाता है। इसे आप ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हैं। इसे fish curry में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और ये थोड़ा खट्टा होता है। अगर आपके पास कोकम नहीं है तो आप दो छोटा चम्मच इमली का पल्प भी डाल सकते हैं। तो भीगे हुए कोकम के साथ मैंने इसके पानी को भी डाल दिया है। अब इस मसाले को दो मिनट और भुनेंगे। तो ये मसाला अच्छी तरीके से भुन गया है और तेल भी अलग हो रहा है। अब इसमें डेढ़ कप पानी डालेंगे और अच्छी तरीके से मिला देंगे और इसमें उबाल आने देंगे। तो करी को मैंने इतना पतला रखा है, बाद में थोड़ी सी थिक हो जाएगी और fish curry थोड़ी पतली ही अच्छी लगती है। क्वार्टर टी स्पून इसमें गरम मसाला पाउडर ऐड कर देंगे, ये होममेड मसाला है। तो करी में उबाल आ गया है, अब इसमें फ्राई किए हुए फ़िश के पीसेस डाल देंगे और अच्छी तरीके से मिला देंगे। अब इसे ढककर धीमी आंच पर पाँच मिनट पकाएँगे। तो पाँच मिनट हो गए हैं। अब इसमें थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। धनिया को इसमें मिक्स नहीं करना है और ढककर धीमी आंच पर एक मिनट और पकाएँगे, जिससे धनिए का टेस्ट करी में अच्छी तरीके से आ जाएगा। तो एक मिनट और हो गया है, फ्लेम को बंद कर देंगे और ये गर्मा गर्म बाम मछली का सालन बनकर तैयार है।